Movie Resident Evil typical style में शुरू होती है, जहां एलिस अपनी अब तक की कहानी रिकॉर्ड कर रही होती है। इस भाग में वो एक न्यू चीज रिवील करती है कि टी वायरस का निर्माण करने वाला अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन का को फाउंडर और एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट डॉक्टर मार्कस है, जिसकी बेटी एलिशिया को प्रोजेरिया की बीमारी थी, जिससे सून पच्चीस साल की उम्र लगने पर उसका शरीर नब्बे साल की तरह लगने लगेगी। मार्कस कैसे भी अपनी बेटी को बचाने के लिए उसका क्योर बनाने के पीछे लग जाता है। उसी दौरान इससे पहले कि उसकी बेटी का बचपन बीमारी के कारण गुजर जाए, वो उसकी आवाज से लेकर उसकी पसंद नापसंद और बाकी की सारी जानकारी उसका डी एन ए तक रिकॉर्ड कर लेता है। फिर फाइनली मार्कस को सफलता मिलती है टी वायरस डिस्कवर करके। टी वायरस में डेड सेल्स को क्योर करने की शक्ति होती है, जिसकी मदद से एलिसिया की एजिंग की बीमारी ठीक होने लगती है और जो दूसरों के लिए भी बीमारी क्योर करने में सफल रहती है। पर उन्हें सून पता चलता है कि इसकी एक खतरनाक साइड इफेक्ट्स भी है। मार्कस फिर अपने क्रिएशन को बंद करने का तय करता है, पर डॉक्टर एजेक्स इसके बिल्कुल खिलाफ होता है, क्योंकि वो इसे एज बायो वेपन की तरह यूज करने के इरादे में होता है। इसीलिए कंपनी के सी ई ओ एल्बर्ट वेस्कर की मदद से उसे मार देता है। मार्कस के मरने के बाद as a guardian to Alicia वो मार्कस के शेयर्स का मालिक बन जाता है, जब तक एलिशिया बड़ी ना हो। अब जब उसके पास सबसे ज्यादा शेयर्स होते हैं, कंपनी को अपने तरह चलाने के लिए वो मार्कस के कलेक्टेड एलिशिया के डेटा से एलिशिया की तरह दिखने वाली A I powered computer program called Red Queen बनाता है और उसके कुछ महीने बाद टी वायरस रैकून सिटी में लीक हो जाता है। आखिर में कुछ ही लोग बचते हैं इसे रोकने के लिए, पर अंत में वो एल्बर्ट का उन्हें मरवाने का एक जाल निकलता है जो एलिसिया को उसकी पावर लौटाने के बहाने से फंसाता है और फिर मूवी तबाह वॉशिंगटन सिटी के तरफ मुड़ जाती है। मूवी की कहानी आगे समझाने से पहले I know काफी लोग कंफ्यूज होंगे कि टी वायरस का क्रिएटर मार्कस कैसे हो सकता है, जबकि पार्ट टू के हिसाब से doctor Ashford is the creator. इसका मिस्ट्री मैं मूवी के मेन प्लॉट में एक्सप्लेन करूंगा। एलिस थकी और घायल भटकती रहती है, फिर उसका सामना एक डेड वॉकिंग ज़ॉम्बी और फ्लाइंग मॉन्स्टर से होता है। एलिस हमेशा की तरह उस मॉन्स्टर को बॉम्ब के एक्सप्लोजन से उड़ा देती है, पर इसके वजह से रेड क्वीन एलिस को डिटेक्ट कर लेती है और उसे कांटेक्ट करती है। वो उसे बताती है कि धरती पे कुछ ही हजार अनअफेक्टेड लोग बचे हैं, पर कुछ घंटों बाद वो भी उसके शिकार टी वायरस के इन्फेक्शन से मारे जाएंगे अगर उसने उसे अड़तालीस घंटे के अंदर नहीं रोका। वो उसे एक सबसे बड़ी सीक्रेट रिवील करती है कि अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन ने टी वायरस का क्योर एयरबॉर्न एंटीवायरस भी बनाया, जो कि उनकी रैकून सिटी के the hive lab में मौजूद है। वो एक तरह से उसकी मदद मांग रही होती है अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन को डिस्ट्रॉय करने के लिए, पर एलिस उस पर भरोसा करने को तैयार नहीं होती। पर रेड क्वीन वादा करती है कि वो उसके सवाल का जवाब देने के लिए तैयार है जब वो सही सलामत लैब पहुंचेगी। और कोई चारा ना होने पर एलिस रैकून सिटी की तरफ निकल पड़ती है, पर रास्ते में उसका सामना डॉक्टर आइजैक से होता है, जिसे देखकर एलिस एकदम से सरप्राइज हो जाती है क्योंकि उसने डॉक्टर आइजैक को पार्ट फोर में मार दिया था। पर उसे पता चलता है कि वो डॉक्टर आइजैक एक्चुअली में एक क्लोन था। एलिस किसी तरह डॉक्टर आइजैक के कैद से भाग निकलती है, पर डॉक्टर आइजैक और भी बदले के आग में अपने मिलिट्री और ज़ॉम्बीज के सेना के साथ उसका पीछा करता है।
एलिस फाइनली रैकून सिटी पहुंचती है, जो पार्ट टू में डेटोनेटेड न्यूक्लियर बॉम्ब से पूरी तरह डिस्ट्रॉयड हो चुका होता है, पर हाइव लैब का डीपेस्ट अंडरग्राउंड अब भी इंटैक्ट होता है। आगे जाने पर उसकी मुलाकात क्लेरा से होती है। क्लेरा दरअसल लास्ट पार्ट में अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन के कैद से किसी तरह भाग निकली थी, पर कैसे वो मूवी में क्लियर नहीं किया। एलिस उन्हें डॉक्टर आइजैक और उसकी सेना के बारे में वार्न करती है और उससे लड़ने का प्लान बनाती है। फाइट के दौरान एलिस का हाइड आउट डिस्ट्रॉय हो जाता है, पर वो आर्मी ऑफ ज़ॉम्बीज और डॉक्टर आइजैक को चकमा देकर अपने साथी के साथ समय खत्म होने से पहले हाइव लैब की तरफ मुड़ जाती है। रास्ते में सेरेब्रस ज़ॉम्बी डॉग से बचते बचते एलिस किसी तरह हाइव लैब के एंट्रेंस तक पहुंच जाती है, पर इसमें उसके कई साथी मारे जाते हैं। लैब में एंटर करने पर रेड क्वीन वादे के मुताबिक उसे फाइनली बताती है कि आखिर क्यों वो उसकी मदद कर रही है। वो बताती है कि वायरस के रिलीज होने के बाद किसी ने सीक्रेटली उसके डेटाबेस में अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन के एक मेजर बोर्ड मीटिंग की वीडियो क्लिप अपलोड की, जहां फाइनली रिवील होता है कि टी वायरस एक्सीडेंटली लीक नहीं, बल्कि ये सब डॉक्टर आइजैक का प्लान था वायरस को जानबूझकर रिलीज करने का। उसके हिसाब से धरती पोल्यूशन, पॉपुलेशन और वॉर के कारण नष्ट होते जा रही है और अगर इसे रोका नहीं गया तो उनका भी भविष्य सिक्योर नहीं है। इसीलिए वो खुद का कंट्रोल एपोकलिप्स को अंजाम देता है, जहां उनके कुछ चुनिंदा लोग और clients deep underground cryogenic storage में सेफ रहते हैं, वहीं बाकी सभी को वायरस के चपेट में लाया। Although Red Queen Umbrella Corporation के लोगों को बचाने के लिए डॉक्टर आइजैक द्वारा डिजाइन किया गया था, इस मीटिंग क्लिप को अपलोड करने के बाद उसके सिस्टम में एक कॉन्फ्लिक्टिंग प्रोग्राम भी अपलोड किया गया, जहां उसे बेगुनाह ह्यूमन लाइफ को ठेस नहीं पहुंचाना है। यही कारण है कि वो उसकी मदद कर रही है अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन को पूरी तरह से खत्म करने के लिए। ये सब जानने के बाद अब एलिस के पास कुछ ही मिनट्स है। सभी टनल के थ्रू आगे बढ़ते पर अचानक से टनल का पावर लौट आता है और विंड टर्बाइन फुल स्पीड में शुरू हो जाता है। वहीं एल्बर्ट को रेड क्वीन पर शक हो जाता है कि वो सीक्रेटली उनकी मदद कर रही है, इसीलिए पूरे सिस्टम के कंट्रोल को अपने कमांड में ले लेता है। वो उसी विंड टर्बाइन को उल्टे डायरेक्शन में स्विच कर देता है, जिसके वजह से सभी तेजी से घूमते ब्लेड्स की तरफ खींचने लगते हैं। पर लकीली थोड़ी देर बाद पावर सप्लाई फिर से चली जाती है, पर इसमें उनके एक साथी को अपनी जान गंवानी पड़ती है। वहीं डॉक्टर आइजैक अब भी एलिस के तलाश में लैब के डायरेक्शन की तरफ अपने ज़ॉम्बी सेना के साथ बढ़ रहा होता है। फाइनली एलिस का लैब के सेंटर में एंटर करने पर उसे एक और बड़ा सरप्राइज मिलता है। एलिस का सामना फिर से एक न्यू डॉक्टर आइजैक से होता है और वो फाइनली पूरे सीरीज का सबसे बड़ा प्लॉट रिवील करता है। कुछ देर पहले जिससे एलिस का सामना हुआ था वो भी रियल डॉक्टर आइजैक नहीं था, बल्कि रियल डॉक्टर आइजैक अब तक सेफली उसी क्रिजनिक स्टोरेज में एपोकलिप्स खत्म होने तक का इंतजार कर रहा था, पर आज एल्बर्ट के इमरजेंसी वेकअप कॉल की वजह से उसे रिटर्न उठना पड़ा। एलिस को सबसे बड़ा झटका तब लगता है जब वो उसे बताता है कि वो खुद भी रियल एलिस नहीं है, बल्कि रियल एलिस इस कंपनी की को ओनर और जेम्स मार्कस की बेटी एलिशिया मार्कस है। टी वायरस के साइड इफेक्ट्स के कारण उसकी बीमारी क्योर नहीं हुई और इसीलिए वो आज कम उम्र में भी नब्बे साल की दिख रही है। जैसे डॉक्टर आइजैक ने रेड क्वीन को एलिशिया की तरह बनाया, वैसे ही उसने रियल एलिशिया के डी एन ए को ट्वीक करके उसे बनाया। टी वायरस के इन्फेक्ट को ह्यूमन के डी एन ए पर टेस्ट करने के लिए एक तरह से वो वो फेक एलिशिया है जो रियल एलिशिया कभी ना बन सकी। यही कारण है कि एलिस को उसे अपने बचपन की कोई मेमोरी नहीं है। एक तरह से एलिशिया, एलिस और रेड क्वीन एक ही है। एलिशिया हमेशा से डॉक्टर आइजैक के एक्सपेरिमेंट के खिलाफ थी, पर उसकी सिचुएशन के कारण वो उसे रोक ना सकी, इसलिए उसने वो मीटिंग की वीडियो क्लिप अपलोड की और उसी ने रेड क्वीन के प्रोग्राम को ट्वीक किया एलिस की मदद करने के लिए। एलिस को यह भी पता चलता है कि डॉक्टर आइजैक खुद भी एलिस की तरह टी वायरस से ट्रीटेड है, पर उसमें उससे ज्यादा टेक्नोलॉजिकली एडवांस कैपेबिलिटी जैसे सुपर स्पीड और स्ट्रेंथ है। एलिस चाहकर भी डॉक्टर आइजैक पर अटैक नहीं कर पाती, क्योंकि एक तरफ एल्बर्ट ने क्लेरा को गन के नोक पर रखा होता है, वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर आइजैक के पास वही एयरबॉर्न एंटीवायरस है जो वो वहीं डिस्ट्रॉय करने की धमकी देता है। पर एलिशिया स्मार्ट होती है, क्योंकि रेड क्वीन किसी भी अम्ब्रेला एम्प्लॉय को नुकसान नहीं पहुंचा सकती और वहीं वो खुद कंपनी में इक्यावन परसेंट शेयर होल्ड करती है, उसके पास किसी भी एम्प्लॉय को फायर करने का पावर होता है। और सिंस एल्बर्ट सिर्फ एक एम्प्लॉय है, ना कि डॉक्टर आइजैक की तरह शेयर होल्डर, वो तुरंत उसे फायर कर देती है। उसके फायर होते ही रेड क्वीन उसे घायल कर देती है, जिससे क्लेरा रिलीज हो जाती है। इससे अब पासा पलट जाता है और एलिशिया पूरे लैब को डिस्ट्रॉय करने के कमांड सेट कर देती है ताकि अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन का पूरा वजूद हमेशा के लिए नष्ट हो जाए। वहीं डॉक्टर आइजैक रेड क्वीन को पूरी तरह से शट डाउन कर देता है। आखिर में एलिस और डॉक्टर आइजैक में काफी फाइट्स होती है और डॉक्टर आइजैक एलिस से पावरफुल होने के कारण उस पर भारी पड़ जाता है। पर अंत में एलिस उसे चकमा देकर एंटीवायरस रिलीज करने के लिए भाग निकलती है, पर डॉक्टर आइजैक जल्द ही रिकवर कर लेता है और उसे ऐसा करने से रोक लेता है। पर उसी समय नकली डॉक्टर आइजैक आ जाता है और ये पता लगने पर कि वो असली नहीं है, वो गुस्से में असली डॉक्टर आइजैक को मार देता है। और अंत में मौका देखते ही एलिस फाइनली वो एंटीवायरस रिलीज कर देती है, जिसके इफेक्ट से उसके तरफ बढ़ रहे सारे ज़ॉम्बीज वहीं ढेर हो जाते हैं और वहीं अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन एल्बर्ट के साथ खत्म हो जाता है, जिसकी चपेट में एलिशिया भी आ जाती है। एंटीवायरस के इफेक्ट से एलिस को भी खत्म हो जाना था, पर रेड क्वीन खुद को रिस्टोर करने के बाद एलिस को बताती है कि शायद से वो एक क्लोन होने के बावजूद उसके शरीर ने एक असली इंसान की तरह उसके बॉडी सेल्स को ढाला, इसी कारण से एंटीवायरस का असर उस पर नहीं हुआ। पर एलिशिया जाते जाते अपने पूरे बचपन की मेमोरी एलिस से शेयर कर जाती है। क्योंकि एंटीवायरस को पूरे धरती पर फैलने को महीनों लगने वाले हैं, एलिस बचे हुए लोगों की तलाश में निकल पड़ती है और इस तरह रेजिडेंट ईविल की पूरी सीरीज एंड हो जाती है। ओके, ये तो इस पार्ट का एक्सप्लेनेशन है, पर I know कुछ कंफ्यूजन्स अब भी है। जैसे अगर पार्ट टू के हिसाब से डॉक्टर एशफोर्ड ने टी वायरस को डेवलप किया, तो इस पार्ट में डॉक्टर मार्कस कैसे क्रिएटर हो सकता है? इतना ही नहीं, आगे रेड क्वीन का क्या होगा? क्या Resident Evil final chapter two कभी बनेगा? मैं कोशिश करता हूँ उन्हें एक्सप्लेन करने में। सबसे पहला सवाल का जवाब, जब आप पार्ट टू और इस पार्ट के डायलॉग्स को ध्यान से सुने तो आप गौर करोगे कि पार्ट टू में ये बताया है कि डॉक्टर एशफोर्ड ने टी वायरस को डेवलप किया, वहीं इस पार्ट में doctor Marcus is the creator. I know समझने के लिए दोनों का मीनिंग तो एक तरह से सेम ही निकलता है, पर the real reason ऐसा किया गया क्योंकि दोनों के सीक्वल का डायरेक्टर अलग है, जिन्होंने अपने तरह से मूवी डायरेक्ट की। डेवलपर क्रिएटर का शब्द इसलिए प्रयोग किया गया ताकि ऑडियंस को सीधे सीधे ना लगे कि कहानी में कुछ गड़बड़ है।
P W Anderson supposedly Resident Evil के ओरिजिनल राइटर और डायरेक्टर हैं और उन्हें फाइनल चैप्टर को जितना पॉसिबल हो उतना इसके गेम से रिलेट करना था, इसलिए गेम के अनुसार Doctor Marcus was the scientist जिन्होंने ये वायरस क्रिएट किया। फर्क बस इतना है कि गेम में वो एक ईवल साइंटिस्ट था, वहीं मूवी में उसे एक अच्छा कैरेक्टर दिया है। अब आखिरी सवाल कि क्या रेजिडेंट ईवल का फाइनल चैप्टर पार्ट टू बनेगा? वेल, मिला जोवोविच के एक इंटरव्यू के अकॉर्डिंग या तो इसकी पूरी सीरीज को फिर से बनाया जाएगा या तो इसका पार्ट टू बनेगा, पर उसकी लीडिंग रोल में वो नहीं रहेगी, बल्कि उनकी बेटी एवा एंडरसन रहेगी, जिसने रेड क्वीन का रोल निभाया इस फाइनल चैप्टर में। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।